दोस्तों, begonia plant आप यदि मार्केट या नर्सरी से ख़रीद करके ला रहे हैं तो उसके बारे में प्रोपगेशन आप किस तरीके से कर सकते हैं, जो कि बहुत ही आसानी से होगा, हम आपको यहाँ पर वीडियो में दिखाएंगे। और इसके अलावा दोस्तों, इसका मिट्टी किस तरीके का होना चाहिए जो कि आपको बरसात के मौसम में पौधा ख़राब ना हो और आपको ठंड के मौसम में भी पानी थोड़ा कम ही देने रहता है पौधा के अंदर में, तो आपको इसमें क्या मिट्टी देना है। दोस्तों, इसमें आपको एक भाग बालू, एक भाग मिट्टी और एक भाग कंपोस्ट, और आपको थोड़ा सा इसमें जो ईंटा का चूरा होता है उसको थोड़ा सा देना है। तो दोस्तों, आपका पौधा बहुत ही अच्छा चलेगा, आप देख सकते हैं सामने में रखा हुआ है। और इसके cutting के बारे में दोस्तों, ये हमारा पुराना एक पौधा है begonia का, तो इसके ऊपर हम आपको cutting करके दिखाएंगे, तो आपको इससे जानकारी मिलेगा कि आप किस तरीके से cutting अपने पौधे द्वारा कर सकते हैं। आपके पास यदि इस तरीके का पुराना पौधा हो या आपके पास नया पौधा ही है और बड़ा हो गया है, तो आप उसके अंदर से दोस्तों इस तरीके से आपको बालू लेना है। आपके पास यदि बालू ये वाइट वाला हो, नदी के बालू है ये, या आपके पास नहीं हो तो कंस्ट्रक्शन वाला जो बालू होता है उसको थोड़ा महीन वाला होना चाहिए, बारीक वाला। तो दोस्तों, उसमें इसका जो cutting होता है बहुत ही आसानी से होता है। और हम cutting करके देखें तो आपको इसका जुलाई महीना में भी आसानी से cutting हो जाता है या गर्म का मौसम में आपको अप्रैल में भी हो जाता है। तो दोस्तों, इसका जो cutting होता है अलग-अलग समय में आप कर सकते हैं, इसमें कोई माने दिक्कत नहीं है। अभी तो ठंड का मौसम चल रहा है, तो दोस्तों इस समय भी हम इसका cutting किए तो आसानी से हो गया। और होता क्या है, इसका बरसात के मौसम में यदि आप इसको शेड में नहीं रख रहे हैं तो ये पौधा गल जाता है, यानी ख़राब हो जाता है, बहुत नरम होता है। तो दोस्तों, नर्सरी वाले लोग क्या करते हैं, इसको वो अपना शेड बनाते हैं, ये सब पौधा को बचाने के लिए शेड बनाते हैं और शेड के अंदर में ये सबको रखते हैं। और बरसात के मौसम में ये सब पौधे को cutting द्वारा रेडी करके वो मार्केट में या नर्सरी में अपना वहाँ पर इसको पौधा को बना करके बहुत ही अच्छा हाई रेट में इसको बिक्री करते हैं। तो दोस्तों, हम इसको हमारा बनाने का मकसद ये हो रहा है कि आपके पास यदि begonia का पौधा है तो वो मरे नहीं। दोस्तों, जैसे ही आपका मतलब पौधा मालूम हो रहा है कि ख़राब हो रहा है या मरने के कगार पर आ गया, गलने शुरू हो गया, तो आपको इस तरीके से उस पौधे के अंदर से cutting निकालना है। cutting निकाल करके आपके पास जो कोई भी बालू हो तो बालू के अंदर में आप उसको हम दिखा रहे हैं, इस तरीके से आप यदि cutting कर देंगे तो आपके पास बहुत सारा पौधा फिर से नया बन जाएगा। इसका हम यहाँ पर आपको रिजल्ट भी दिखाएंगे किस तरीके से दोस्तों ये पौधा हम बनाएं। और मेरे पास भी ये पौधा मतलब बहुत ही कम कम पौधा था, हम पिछले साल ख़रीद करके लाए थे। तो उसको दोस्तों हम ऐसे उसको खुला जगह में ही रखे थे, मेरे पास ऐसा मान लीजिए कुछ शेड नहीं था। तो हम क्या करते थे, बरसात के मौसम में बीच बीच में हम इसके जड़ के अंदर में जो फंगिसाइड होता है उसको हम थोड़ा थोड़ा दे रहे थे, क्योंकि इससे जड़ हमारा सड़ेगा नहीं, बचेगा। और जहाँ पानी नहीं जमे उस जगह पर इसको रखा जाता है, क्योंकि पानी जम जाने से पूरा गल जाएगा। तो ऊंचा जगह पर इसको रखने पड़ता है यदि आपके पास शेड नहीं है तो। और शेड है तो शेड के आप अंदर रख रहे हैं तो बहुत आसानी से बचेगा। दोस्तों इसको रूट हार्मोन्स है यहाँ पर, तो रूट हार्मोन्स है तो आप रूट हार्मोन्स भी दे सकते हैं। तो ये बहुत ही आसानी से हो जाता है। इसको हम एलोवेरा जो जेल होता है, पत्ता के अंदर में जेल रहता है, उसी द्वारा हम इसको प्रोपेगेट करते हैं, तो बहुत आसानी से हो जाता है। तो दोस्तों आपके पास यदि एलोवेरा जेल है तो उसमें करिए, या आपके पास रूट हार्मोन्स है कोई भी कंपनी का, तो आप उसको पानी में भिगो करके इसके जो ब्रांच है जो कट करेंगे तो वहाँ दोस्तों देखेंगे आप इसका नोड एरिया होता है, मतलब इसका गांठ आता है, तो उस गांठ वाला जगह पर एक पत्ता हटा दीजिए और एक पत्ता हटाकर एक गांठ खाली होगा तो उसी जगह पर आपको रूट हार्मोन्स या एलोवेरा जेल का रस वहाँ थोड़ा लगाना है पत्ता का, और उसको लगा करके आपको लगभग एक इंच के लगभग आपको बालू के अंदर में इसको गाड़ देना है। तो उससे क्या होगा, आपको लगभग इसको रखना है शेड एरिया में रखना है दोस्तों। अभी तो ठंड का मौसम चल रहा है तो अभी इसके ऊपर हल्का यदि सनलाइट भी आ रहा है तो कोई तकलीफ नहीं है, फिर भी इसको कोशिश करना है आप जब भी आप इसको cutting करिए तो डायरेक्ट सनलाइट में इसको नहीं रखना है। इसको cutting करने के बाद में कम से कम आपको 20 से 25 दिन के लिए आपको शेड एरिया में रखना है, जहाँ के डायरेक्ट सनलाइट नहीं आता हो। और थोड़ा-थोड़ा इसके ऊपर डेली पानी आपको वाटरिंग करना है वाटर कैन से, जिसमें कि जाली लगा हुआ रहता है वाटर कैन, उससे हल्का हल्का इसके ऊपर पानी देना है, जिससे कि बालू हो डेली मैंने भीग जाए। तो दोस्तों आपका क्या होगा, इसमें आपको नमी बना हुआ रहेगा तो उतना ही भर देना है, ज़्यादा मतलब ज़्यादा पानी नहीं देना कि दहा जाएगा पूरा, मन अलग हो जाएगा, तो उस तरीके से पानी नहीं देना है, इसको हल्का पानी देना है, इस बात का थोड़ा ध्यान रखिएगा। और आप देखेंगे दोस्तों जैसे 20 दिन जाएगा, 20 से 21 दिन जाएगा, तो आप इसको कोई भी बांस का स्टिक है उससे आप लेकर के निकाल करके आप देखेंगे, पहले एक ठो निकाल करके देखिए कि जड़ आया है कि नहीं। दोस्तों इसमें जड़ कुछ ज़्यादा मोटा जड़ इसका नहीं होता, हल्का जड़ होता है, बहुत बारीक जड़ इसका होता है, जो हम आपको यहाँ पर दिखा रहे हैं, अभी दिखाएंगे। यहाँ पर आप जितने भी पौधा देख रहे हैं छोटा छोटा बेबी प्लांट, तो दोस्तों इसके अंदर में सभी में जड़ आ चुका है, क्योंकि हम एक पौधा निकाल करके देखें तो इसका देखिए इसका जड़ इसी तरीके से होता है, बहुत ही बारीक जड़ होता है, छोटा छोटा जड़ होता है इसका। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये हमारा ये जो begonia है इसका जाति जो होता है कलर थोड़ा अलग अलग होता है, जाति सब एक है। इसमें आपको मेरे पास वाइट भी है और आपका ये लाल पत्ता दिखाई दे रहा है, लाल रंग है, और जो ग्रीन ग्रीन दिखाई दे रहा है दोस्तों, तो इसका आपको कलर जो निकलेगा वो आपका हल्का पिंक रंग होगा। जो ज़्यादा डीप लाल है इसका इसका रंग लाल होता है, और इसमें कुछ ज़्यादा ग्रीन दिखाई दे रहा है हल्का इस साइड में ज़्यादा ग्रीन है तो ये वाला वाइट होगा। तो दोस्तों इसका ऐसे होता है, अलग अलग कलर होता है। देखने में पत्ता और पौधा आपको देखने में सेम एक लगेगा, किंतु पत्ता का पहचान है, आप यदि पत्ता के ऊपर थोड़ा सा गौर करिएगा तो आपको उसका कलर पहचान में आ जाएगा।
और जब पौधा बड़ा होता है तो इसमें तो खुद फूल का कलर आ जाता है तो आपको मालूम हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर जो जड़ निकला हुआ है एक पौधा को लगने के लिए बहुत ही काफ़ी है। इसमें वीडियो में हम आपको दिखाएंगे यहाँ पर कि हमारा पौधा ये हम छोटा छोटा पॉट में इसको लगाए हैं, ये पौधा मेरा लग चुका है। और इसके पहले जो हम एक बार और cutting करके जो लगाए थे लगभग मान लीजिए सितंबर अक्टूबर महीना में, तो पौधा मेरा बड़ा हो गया। तो दोस्तों ऐसे होता है, देखिए आप इस पौधे को देख सकते हैं, इसको हम लगाए थे लगभग अक्टूबर महीना में। तो दोस्तों इसको होता क्या है, जैसे बरसात ख़त्म हुआ तो कोशिश करना है कि बरसात जैसे ही ख़त्म हो उस समय इसको cutting कर दीजिए। cutting करके इसको आप अपने छोटे पौधे को रेडी करिए और रेडी करके आप उसी समय इसको छोटा छोटा पॉट में लगा दीजिए। और ठीक एक महीना बाद आप लगभग आठ इंच के पॉट में लगाएंगे तो दोस्तों आपको इस तरीके का आपको पौधा मिलेगा, रेडी पौधा। और बहुत ही अच्छा लगता है दोस्तों देखने में। यहाँ पर आपको आप रेडी कर रहे हैं समय पर तो आपको दिसंबर महीना से लेकर के इसको आपको मई जून महीना तक इसमें फूल बहुत ही भरपूर फूल आता है। और होता क्या है, जब लास्ट गर्म का मौसम पड़ने लगता है दोस्तों तो इसको आपको कोई बड़ा पौधा है उसके नीचे में रखिए तो बहुत दिन तक चलेगा, आपको बरसात आने तक चलेगा। किंतु जैसे बरसात का मौसम आ जाएगा तो आपको उस समय इसको शेड एरिया में रखना होगा, तभी आपका पौधा ये बचेगा, क्योंकि इसको ज़्यादा ओवर वाटरिंग कभी भी नहीं बर्दाश्त होता है। दोस्तों इसमें इस तरीके से सीड भी निकलता है। तो होता क्या है, हम लोग कभी कभी देखते हैं कि सीड इसका फूट करके नीचे गिर गया मिट्टी के अंदर और वहाँ से भी पौधा देखते हैं कि निकल जाता है। तो उसको पौधा को होने में दोस्तों बहुत ही समय लगता है, तो इसलिए हम लोग उस पौधा को नहीं बनाते हैं। हम लोग बनाते हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पर छोटा छोटा पौधा जो दिखाई दे रहा है, ये cutting द्वारा हम ग्रो किए हुए हैं। तो ये हमारा फिर एक महीना में फिर पौधा हमारा रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों आप देख सकते हैं सब बहुत इसमें लाल है और आपका वाइट भी है, बीच में वाइट कलर दिखाई दे रहा है, पिंक भी है। तो इस तरीके से दोस्तों आप पौधा अपने घर पर रेडी करिए। दोस्तों हमको उम्मीद है वीडियो आपको समझ में आ चुका होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। दोस्तों आप कमेंट करेंगे आपको वीडियो ये कैसा लगा।